तो कहानी की शुरुआत होती है और में साठ साल की एक लेडी को दिखाया जाता है जिसका नाम नैन्सी होता है और उसने अब तक अपनी तीस साल की शादीशुदा ज़िंदगी में कभी भी ऑर्गेज्म फील नहीं किया था और बस इसी खुशी की तलाश में वो एक प्ले बॉय को हायर करती है, जिसका नाम leo grande होता है और अब नैन्सी उसे होटल के एक कमरे में बुलाती है। लेकिन यहाँ पर उसके आने के बाद वो थोड़ी नर्वस हो जाती है, क्योंकि आज से पहले उसने कभी भी किसी प्ले बॉय के साथ ऐसा कुछ भी नहीं किया था। लेकिन यहाँ पर वो इसके साथ साथ एक्साइटेड भी होती है, इसलिए वो लियो से कहती है कि कि वो जल्दी से वो सब कुछ करे जिसके लिए उसे यहाँ पर बुलाया गया है। और यहाँ पर लियो उसकी नर्वसनेस को भाप लेता है, जिसके बाद वो उसे फ्री माइंड करने के लिए उसे ड्रिंक हायर करता है, जहाँ पर बातों के दौरान नैन्सी बताती है कि उसने आज तक ऑर्गेज्म को फील नहीं किया है और उसके हस्बैंड की भी कुछ सालों पहले मौत हो गई थी और उसके साथ वो कुछ साल पहले इंटीमेट हुआ करती थी, लेकिन उसे उससे कभी भी वो वाली फीलिंग नहीं आई और आज वो इसी फीलिंग की तलाश में इसको यहाँ पर बुलाई है। अब जब इसके बाद वो लड़का उसे लेकर साथ में इंटीमेट होने के लिए जाता है तो नैन्सी अपनी एज को लेकर थोड़ा नर्वस हो जाती है। तब लियो उसे बताता है कि एक बार तो वो बयासी साल की औरत के साथ भी इंटीमेट हुआ था। अब ऐसा सुनने के बाद नैन्सी थोड़ा रिलैक्स होती है। यहाँ पर नैन्सी बताती है कि वह अपने तीस सालों में अपने हस्बैंड के साथ सेम पोजीशन में ही सेक्स करती आई है। यहाँ तक कि वह खुद हमेशा से ओरल ट्राई करना चाहती थी, लेकिन उसके हस्बैंड को ये सब कुछ पसंद ही नहीं था, जिसकी वजह से उसकी ये ख्वाहिश भी अधूरी रह गई। जिसके बाद नैन्सी अपने साथ हुई एक इंसिडेंट्स के बारे में बताती है कि जब वो बीस साल की थी तब अपने पेरेंट्स के साथ ग्रीक गई थी, जहाँ पर उसे एक लड़का पसंद आया था। और एक दिन जब वो घर के बाहर घूम रही थी, तब वो लड़का उसके पास आकर उसे किस करने लगता है और उसके प्राइवेट पार्ट को टच भी कर देता है, जिससे उसे काफ़ी अच्छा फील हो रहा था। इससे पहले कि वो दोनों कुछ और कर पाते, वहीं पर किसी ने कार की हॉर्न बजाना शुरू कर दिया, जिसकी आवाज़ को सुनकर वो लड़का मुझे छोड़कर वहीं पर भाग गया, जिसके बाद से वो लड़का नैन्सी को कभी दिखा ही नहीं। अब ये कहानी सुनाते हुए नैन्सी इंटीमेसी के लिए तैयार हो चुकी थी, जिस पर लियो टाइम ना वेस्ट करते हुए उसे किस करना शुरू कर देता है और इस तरीके से ये दोनों यहाँ पर इंटीमेट होने लगते हैं। अब कुछ टाइम बाद हम देखते हैं कि नैन्सी फिर से उसी लड़के को होटल के उसी कमरे में बुलाती है। अब क्योंकि नैन्सी एक टीचर थी, इसलिए वो एक लिस्ट बनाकर आई थी कि इस बार उसे क्या क्या चीज़ें ट्राई करनी है। यहाँ पर नैन्सी उसे बताती है कि लास्ट टाइम उसे ऑर्गेज्म फील नहीं हुआ और इस बार वो चार पोज ट्राई करना चाहती है, क्योंकि लियो बहुत ही एक्सपेंसिव है और शायद वो उसे वापस से अफोर्ड ही ना कर पाए। अब नैन्सी सबसे पहले ओरल ट्राई करना चाहती है, जिसको उसने अपनी लिस्ट में सबसे ऊपर रखा था, जिसके बाद वो वापस से नर्वस हो जाती है, लेकिन लियो उसे फिर से कंफर्टेबल महसूस करवाता है और इस दौरान वो नैन्सी को मसाज भी देता है। यहाँ पर नैन्सी लियो को अपना शर्ट खोलने को कहती है, लेकिन वो एक बार फिर से लियो की बॉडी को देखकर नर्वस हो जाती है, क्योंकि आज तक उसने इतने हैंडसम लड़के को इतने करीब से नहीं देखा था, जिस पर लियो उन्हें बताता है कि उन्हें अपने फिगर को मेंटेन करके रखना पड़ता है और जैसा क्लाइंट चाहते हैं। अब इसके बाद लियो जब नैन्सी को अनड्रेस होने के लिए कहता है, तब नैन्सी लियो के सामने ऐसा नहीं होना चाहती, जिसके बाद लियो से समझाता है कि उसकी बॉडी भी बहुत खूबसूरत है, जिस पर नैन्सी लियो से पूछती क्या तुम्हें लॉ एंड ऑर्डर की वजह से कोई प्रॉब्लम नहीं होती, जिस पर लियो कहता है कि ये तो बस उसका काम है।
और वो कोई इलीगल काम नहीं कर रहा। वो तो बस वोमेन को पीस करता है और इसके बदले पैसे मिलते हैं और इसके साथ साथ एक औरत जितनी बार उसे बुक करती है उसके साथ इतनी ही कॉन्फिडेंस होकर जाती है। अब ये सुनकर नैन्सी थोड़ा गुस्सा हो जाती है क्योंकि उसे लगता है कि लियो उसे बार बार बुक करने के लिए कह रहा है, जिसके बाद लियो उसे शांत करता है और अब फाइनली नैन्सी लियो को ओरल देने के लिए आगे बढ़ती है, लेकिन वो वापस से रुक जाती है क्योंकि उसे डर होता है कि वो लियो को अच्छे से ओरल दी भी पाएगी या नहीं, जिस पर लियो उसे कंफर्ट करते हुए कहता है कि थोड़ी देर में वो भी सीख जाएगी। और ये सुनने के बाद फाइनली नैन्सी लियो को ओरल देने लगती है, जिसके थोड़ी देर बाद ये दोनों अपनी पोजीशन को आपस में बदल लेते हैं और इससे नैन्सी को काफ़ी सेटिस्फाइंग फील होता है। अब इसके बाद नैन्सी कहती है कि उसने थोड़ी research की थी जिससे उसे पता चला कि लियो का असली नाम कुछ और ही है। अब ये सुनने के बाद लियो को भी गुस्सा आ जाता है और वो अपने कपड़े पहनकर वहाँ से जाने लगता है और उससे कहता है कि ये हमारी ये आखिरी मीटिंग थी और आगे से अब मुझे कभी बुक मत करना। अब कुछ टाइम बाद हम देखते हैं कि नैन्सी नियो को कॉफ़ी के लिए बुक करती है, जहाँ की वेटर्स उसकी ही एक स्टूडेंट निकलती है और जब नियो भी वहाँ पर आ जाता है तब नैन्सी अजीब अजीब तरह की बातें करने लगती है ताकि उसकी स्टूडेंट को कुछ भी पता ना चल सके, जिस पर लियो उसकी स्टूडेंट से कहता है कि आज हमारी कार बेचने को लेकर थोड़ी मीटिंग है, जिसके बाद अब नैन्सी और लियो बैठकर बातें करने लगते हैं, जहाँ पर नैन्सी कहती है कि मुझे नहीं लगा था कि तुम फिर से आओगे और लियो कहता है कि मुझे भी नहीं लगा था। यहाँ पर अब नैन्सी उससे बताते हैं कि जब से वो उससे मिली है तब से उसे रियल प्लेजर का मजा मिला है और यहाँ तक कि उसने अपनी फ्रेंड को भी नियो के बारे में बताया है ताकि वो भी कभी नियो को बुक कर सके। अब यहाँ पर नैन्सी नियो को अपने काम के बारे में बताने लगती है। वो बताती है कि वो एक टीचर है। तभी वहाँ पर वो वेटर आ जाती है और वो नैन्सी के बारे में और भी ज़्यादा बताने लगती है। असल में नैन्सी एक मजहबी टीचर हैं जो कि लड़कियों को हमेशा छोटे कपड़े पहनने से रोकती हैं। तब जब वेटर वहाँ से चली जाती है तो लियो उसे बताता है कि मैंने अपने भाई को बता दिया है कि मैंने पैसे कमाने के लिए क्या क्या किया है और इससे उसके और उसके भाई के बीच कोई भी बदलाव नहीं होगा और इस बात से उसे बहुत ही ज़्यादा खुशी है। यहाँ पर लियो बताता है कि जब वो सिर्फ पंद्रह साल का था तब उसकी मॉम कुछ टाइम के लिए बाहर गई थी और इसी बीच नियो अपने कुछ दोस्तों के साथ घर में अकेले पार्टी करने लगा था और जब लियो की मॉम को ये सारी बातें पता चली तब लियो की मॉम ने उसे घर से निकाल दिया और उसके बाद उसने अपनी मॉम से बहुत ज़्यादा बार बात करने की कोशिश की, लेकिन उसकी मॉम अब भी उसे कोई भी रिश्ता नहीं रखना चाहती। लेकिन इसी दौरान वो वेटरेस वापस से आ जाती है, जहाँ पर नैन्सी उससे माफ़ी मांगती है कि उसे उन लड़कियों के कपड़ों के बारे में गलत नहीं बोलना चाहिए था। और इसके साथ साथ वहीं पर वो नियो के बारे में बताती है कि नियो एक जिगोलो है और वो उसके साथ इंटीमेट हो चुकी है, जिसके बाद वापस से वो दोनों होटल के एक कमरे में जाते हैं, जहाँ पर नैन्सी अपने लिस्ट की आखिरी चीज़ को भी ट्राई करती है। इसके बाद फाइनली नैन्सी प्लेजर फील करती है और ये देखकर नियो भी बहुत खुश होता है, जिसके बाद अब नियो से गुड बाय कहता है। और यहाँ पर अब नैन्सी भी उससे कहती है कि ये उसकी अब आखिरी मीटिंग थी और अब नियो की जाने के बाद एक बार फिर से नैन्सी अपनी पूरी बॉडी को आईने में देखने लग जाती है और उसी को दिखाते हुए इस मूवी का यहीं पर एंड हो जाता है।